Hi hello guys, welcome back to my new vlog. आशा करता हूँ और उम्मीद भी करता हूँ, I hope ये व्लॉग आपको पसंद आएगा। जैसे कि गाइस आप थंबनेल और टाइटल देखकर समझ ही गए हैं कि आज हमारा सफ़र बस में होने वाला है, लेकिन बात करने वाले हैं बस ड्राइवरों के बारे में और ट्रक ड्राइवरों के बारे में। वो कौन सी लाइन पे ड्राइवरिंग करते हैं और उनको ड्राइविंग करने में कितना तकलीफ होता है या इजीली वो या सेफली वो ड्राइविंग करते हैं। तो फाइनली गाइस हमने बस का टिकट भी खरीद लिया और बस में आके बैठ भी गए। हम जा रहे हैं फाइल से कुवैत सिटी, और जो यहाँ भाई ड्राइविंग करते हैं, bus driver, light driver, heavy driver, उनको पता है कि फाइल से कुवैत सिटी जाने का जो सीधा रोड होता है वो तीस नंबर ही है। हालांकि चालीस भी जाती है, लेकिन चालीस में आपका गाड़ी में ज़्यादा किलोमीटर आएगा, लेकिन तीस से जाएंगे तो वो आपकी गाड़ी में कम किलोमीटर। अब हमारी बस यहाँ से चल चुकी है बस स्टॉप से, और बस ड्राइवर हर एक स्टॉप पे गाड़ी को रोकता है। हर एक स्टॉप से अपनी कस्टमर को या यूं कहे सवारी को उठाता है। हर तीन किलोमीटर, हर दो किलोमीटर के बाद बस स्टॉप आता है, वहाँ वो सवारी को उतारता है और सवारी को चढ़ाता है। यहाँ पे बस के अंदर कनेक्टरी सिस्टम नहीं है। आप अपना टिकट लो, आपको जहाँ जाना है आके ड्राइवर को बताओ, ड्राइवर आपकी गाड़ी रोक देगा। दोस्तों, बस ड्राइवरों की सैलरी कितनी होती है? बस ड्राइवरों की सैलरी एक सौ चालीस के डी से स्टार्टिंग है, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी यहाँ तक बस ड्राइवरों को ज़्यादा ट्रिप करने पे उनका भी अलग सैलरी मिलती है। ये आठ घंटे की भी हो सकती है और ये बारह घंटे की भी हो सकती है। दोनों में फ़र्क ये है कि जो आपकी कंपनी है ना, जब आपको वीज़ा देती है, जब आप आते हो उस समय आपका जो एग्रीमेंट होता है उसमें लिखा जाता है कि आपकी ड्यूटी टाइम क्या है, आपको कितना घंटा ड्यूटी करना है, आपकी सैलरी इतनी रहेगी, आपका रहना करना कंपनी का है। कई बार कंपनी फूड अलाउ नहीं करती है बस ड्राइवरों को, और कई बार कंपनी फूड अलाउ भी करती है। जो कंपनी फूड अलाउ प्लस आपको रहने की सुविधा देगी वो कंपनी आपको सैलरी कम देगी, एक सौ चालीस एक सौ पचास के डी के आसपास रहती है। बहुत सारे ड्राइवर से बात किया जाना कि उनका सैलरी एक सौ साठ है तो उनको पर ट्रिप कुछ पैसे मिलते हैं, और जितना ज़्यादा ट्रिप होता है उतना उसको पैसे मिलते हैं। दोस्तों ये है बस स्टॉप। बस स्टॉप इसी प्रकार से ही बना हुआ है। और ये है स्लीपर बस, जो लोग चढ़ रहे हैं उतर रहे हैं, ये है स्लीपर बस। स्लीपर बस कुछ इस तरह की होती है। जो नए ड्राइवर आएंगे ना बस ड्राइवर में, तो उनको थोड़ा परेशानी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे सिस्टम से चलना होता है। रिटेनर ड्राइवर होता है उसको प्रॉब्लम नहीं आती है। ज़्यादातर जो प्रॉब्लम आती है, परेशानी का सामना करना पड़ता है, वो जो नए बस ड्राइवर है उनको होता है। बहुत सारे भाई कंफ्यूजन में रहते हैं कि इनका वीज़ा कहाँ से मिलेगा। ये वीज़ा आपको इंडिया से ही मिलेगा और आपको ये वीज़ा कंपनी ही देगा, क्योंकि यहाँ पे जितने भी बच्चे चलती है वो प्राइवेट कंपनी के थ्रू चलती है। आपको कंपनी ही बुला सकती है और आपका जो कुछ भी है सब कंपनी ही कर सकती है। यहाँ पे एक एक वीज़ा नहीं मिलता है। जब भी बस ड्राइवर का, ट्रक ड्राइवर का वीज़ा निकलता है तो वो बीस से दस वीज़े एक साथ। इस वीडियो में आपको दाएं बाएं का जो लोकेशन है ना वो आपको अच्छा दिखने वाला है, व्यू है ना बहुत ही अच्छा दिखने वाला है। फिलहाल जो हमारी बस है वो चल रही है दो लाइन रोड पे, और एक साइड में आप देख सकते हो पेड़ है लगे हुए, और दूसरी साइड में आप देख सकते हो हर जगह कुछ चौपे बनी हुई है और उनके आगे पार्किंग बनी हुई है, यानी कार के लिए। यहाँ पे जितने भी जो नौकरी करते हैं, वर्कर है, जो खुद का बिजनेस है, उनके पास खुद की कार भी है और इस तरह से जो बिजनेस करते हैं वो कार को खड़ी करते हैं अपनी पार्किंग में। यहाँ पे जो कार की पार्किंग होती है वो पचानवे परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। आप आराम से अपनी कार को पार्क कर सकते हैं कहीं भी, फ्री ऑफ कॉस्ट पार्किंग होती है। लेकिन बस ड्राइवर वो एक ही लाइन पे ड्राइविंग करता है, जहाँ तक उनको पहुँचना है वहाँ तक वो एक ही लाइन पे ड्राइविंग करेगा, शायद फोर लाइन रोड हो, शायद सिंगल लाइन हो या डबल लाइन हो, वो एक ही साइड ड्राइविंग करता है। फोर लाइन से बस चलती हुई चलते चलते बस आ गई है दो लाइन पे। यहाँ पे है बस स्टॉप, यहाँ से बस रुक गई है। सवारी जैसे ही चढ़ेगी बस आगे बढ़ जाती है। यहाँ पे एक बड़ा सा राउंडा बोर्ड है, यानी गोल चक्कर बना हुआ है और यहाँ पे ड्राइवरों को गाड़ी चलाने में बहुत ध्यान रखनी पड़ती है क्योंकि यहाँ से गाड़ी चारों तरफ से गाड़ी आती है। तो अभी तो डबल लाइन है, छोटी छोटी कारें आप देख सकते हैं, लेकिन ये है डबल लाइन और डबल लाइन के बाद में अब आ जाएगी फोर लाइन सीधी। यहाँ पे जो ये गाइस अब आपको रोड दिख रही है, ये बस स्टॉप से ड्राइवर ने गाड़ी को रोका है। यहाँ से जैसे ही वो सवारी बैठ जाएगी वो अगले बस स्टॉप से पहले बस नहीं रुकेगी, जहाँ बस स्टॉप है वहीं रुकेगी। अगर उनको लगता है कि बिना बस स्टॉप पे हम खड़े हो जाएंगे और हमें बस वाला लेके जाएंगे तो पूरा दिन आप खड़े रहना, बस वाला आपको कभी भी लेके नहीं जाएगा। बस ड्राइवरों की ड्यूटी थोड़ी हार्ड होती है और दिन भर अपनी नज़रों को सवारी के ऊपर, रोड के ऊपर चढ़ते उतरते वहाँ घुमानी पड़ती है। तो बस ड्राइवरों की ड्यूटी थोड़ी हार्ड होती है, ट्रक ड्राइवरों की ड्यूटी हार्ड नहीं होती है क्योंकि बस को बार बार रोकना पड़ता है और ट्रक ड्राइवरों को ना तो बार बार रोकना पड़ता है। ट्रक ड्राइवर क्या करते हैं, जैसे ये अभी बस चलती है वैसे ही ट्रक ड्राइवर वाला इसी लाइन में अपना गाड़ी को चलाता है। बस ड्राइवरों की और ट्रक ड्राइवरों की सैलरी सेम ही होती है, कोई डिपेंड नहीं होता है सैलरी में। नए और रिटेनर की सैलरी उसी हिसाब से ही तय होती है, क्योंकि हैवी लाइसेंस होता है उसके आधार पे ही उनकी सैलरी तय होती है। तो गाइज बस ड्राइवरों की लाइफ ऐसे होती है, बस ड्राइवरों का काम ऐसे होता है, बस को ड्राइविंग करना होता है। ट्रक ड्राइवरों की लाइफ भी कुछ इस तरह ही होती है। और हमारा सफ़र भी आज का बस का बहुत अच्छा रहा और बहुत कुछ देखने को मिला, व्यू मिला, अंदर लोग थे उनसे बात करके बहुत कुछ यानी इस वीडियो में आप तक लाने की कोशिश की, जो कि एक रियल चीज़ होती है, वो बहुत कम हमें देखने को मिलती है। ज़्यादातर बस में सफ़र अजनबी लोग करते हैं, यानी वर्कर, यहाँ काम करने वाले वर्कर होते हैं, वो बस में सफ़र करके अपने काम करते हैं, वहाँ पहुँचते हैं और वहाँ से वापस रिटर्न आते हैं। I hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। दोस्तों पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइबर कर लीजिए। जब भी हम अपने चैनल पर न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। लव you guys, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।